नमस्कार बच्चों, आपका स्वागत है और आज आप पढ़ रहे हैं संस्कृत सागर की बुक कक्षा आठवीं की, और जिसमें कि आप आज देखेंगे दूसरा पाठ यानी द्वितीय पाठ, जिसका नाम है उपायेन सिद्ध्यति कार्यम। उपाय के द्वारा कार्य सिद्ध होता है। उपायेन यानी तृतीया विभक्ति है, जिसका अर्थ होता है उपाय से या फिर उपाय के द्वारा। तो उपाय के द्वारा कार्य सिद्ध होता है या फिर उपाय से कार्य सिद्ध होता है, ये इस पाठ का टाइटल का मीनिंग है, इस पाठ के जो है शीर्षक का अर्थ है। चलिए पाठ की शुरुआत करते हैं। पाठ शुरू होता है, देखिए लिखा है, पुरा कस्मिश पुरा कस्मिश्चित वने एकः महान वटवृक्षः आसीत्। पुरा यानी प्राचीन काल में, कस्मिश्चित यानी किसी, वने यानी जंगल में, एकः महान वटवृक्षः एक महान वटवृक्ष यानी बरगद का पेड़ था। ठीक है, आगे लिखा है तस्य शाखायाम उसकी शाखा पर, नीडम रचयित्वा घोंसला बनाकर, नीडम यानी घोंसला, रचयित्वा यानी बनाकर, एकः वायस दंपत्ति यानी एक वायस दंपत्ति यानी कौवे का युगल यानी कौवे का जोड़ा, कौवा और कौवी दोनों के दोनों रहते थे। वायस दंपत्ति प्रतिवसति स्म, प्रतिवसति यानी रहते, स्म, स्म यानी थे। तो भूतकाल के लिए स्म लगा दिया जाता है वर्तमान की क्रिया में, तो इसमें लगाने से भूतकाल बन जाता है। तो प्रतिवसति स्म रहते थे, तस्मिन वृक्षस्य कोटरे उस वृक्ष के कोटर में, किसके, जो महान विशाल बरगद का पेड़ था जिसके कोटर में जो है जो कौवा और कौवी रहते थे, उसी पेड़ के कोटर में, तस्मिन उसी वृक्ष से वृक्ष के कोटरे कोटर में, एकः कृष्णः सर्पा एक काला सांप, एकः कृष्णः सर्पा पुल्लिंग शब्द है तीनों, एक भी पुल्लिंग है, कृष्ण भी पुल्लिंग है, सर्प भी पुल्लिंग है, प्रथमा विभक्ति एक वचन है। तो एकः कृष्णः सर्पः एक काला सांप, अपि, अपि यानी भी, प्रतिवसति स्म रहता था, प्रतिवसति यानी रहता, स्म यानी था। तो एक काला सांप यानी काला नाग, ब्लैक कोबरा भी उस वृक्ष के कोटर में रहता था। आगे लिखा है निर्दयाः सर्पाः सदैव तयोः अपत्यानि भक्ष्यानि स्म। तो निर्दय सर्प यानी निर्दयी जो सर्प था, क्रूर सर्प जो था, क्रूअल सर्प सांप जो था, वो क्या करता था, सदैव हमेशा ही, तयोः उन दोनों के, तयोः शब्द का अर्थ होता है उन दोनों के, द्विवचन है, किन दोनों के, कौआ और कौवी के, तयोः अपत्यानि बच्चों को, भक्ष्यति स्म खा लेता था। तो देखिए लाइन का क्या अर्थ निकल रहा है कि निर्दया सर्पा निर्दयी सांप, हमेशा ही सदैव, तयोः उन दोनों के, अपत्यानि बच्चों को, भक्ष्यति स्म खा लेता था। तदर्थम वायस दंपत्ति अतीव दुखमग्नः आसीत, इसीलिए जो वायस दंपत्ति हैं वो बहुत दुख मग्न थे, यानी बहुत दुखी थे उसके इस व्यवहार से, क्योंकि वो उनके बच्चों को खा लेता था। तो क्या लिखा है, तदर्थम, इसीलिए वायस दंपत्ति कौआ और कौई अतीव बहुत ज़्यादा दुख मग्ना, दुख में मग्न आसीत यानी थे, रहते थे। ठीक है, आपको समझ आ ही गया होगा कि जो सांप था, काला सांप, उन दोनों के बच्चों को खा लेता था, इसलिए वो दोनों बहुत दुखी रहते थे। आगे कहानी बढ़ती है, तत्र एका शृगालोपि अनिवसत, तत्र यानी वहाँ, एका यानी एक, शृगालो अपि, शृगाल यानी कि सियार, शृगाल यानी कि होता है भेड़िया, तो शृगाल का मतलब सियार ही होता है। तो एक सियार जो था वो वो भी वहाँ पर रहता था। ठीक है, क्या लिखा है कि आ, आगे क्या लिखा है कि जो एका तत्र यानी वहाँ, एका यानी एक, शृगालोपि शृगाल भी अनिवसत रहता था। तथा वायस दंपत्ति, वहाँ से इसलिए जो वायस दंपत्ति कौआ और कौई तस्य समीपे उसके पास में अगच्छत गए, अवदत चा और बोले, क्या बोले उससे, मित्र एवं विधे संजाते आवयोः किम कर्तव्यम भवति। हे मित्र, एवं यानी इस विधेय यानी विधि में, संजाते यानी होने पर, आने पर, इस प्रकार की परिस्थिति आने पर, आवयोः हम दोनों के द्वारा, किम क्या कर्तव्यम करना चाहिए, भवति है होता है। तो हमारे लिए क्या कर्तव्य होता है इस समय, कर्तव्य यानी करने योग्य होता है, भवति यानी होता है। तो वो क्या होता है कि इस प्रकार का क्वेश्चन वो जाके करते हैं सियार से, श्रगाल से। तो श्रगाल बोल तावत दुष्टात्मा कृष्ण सर्पा, आगे भी कहते हैं कि तावत दुष्टात्मा कृष्ण सर्पा, जिससे कि दुष्टात्मा कृष्ण सर्प काला सांप वृक्ष विवर, विवरात निर्गत्य, वृक्ष से निकलकर, वृक्ष विवरात यानी वृक्ष के कोटर से, वृक्ष विवरात निर्गत्य निकलकर, आवयो हो हम दोनों के, बालकान बच्चों को भक्षयति खा लेता है। वो जो क्रूर सांप है वो वृक्ष के कोटर से निकलकर हम दोनों के बच्चों को खा लेता है। तो ऐसा कोई उपाय बताइए। तत्कथ्यताम इसलिए कहिए, तेषाम रक्षायै उसके द्वारा रक्षा के लिए, रक्षायै यहाँ पे चतुर्थी विभक्ति है, रक्षा के लिए कश्चिद उपायः कोई उपाय, कोई उपाय बताइए। श्रगाल अकथयत, श्रगाल बोला, श्रगाल क्या बोलता है, भवान नगरम राजाधिष्ठानम गच्छतु। भवान यानी आप, नगरम यानी नगर में, राजाधिष्ठानम राजा के अधिष्ठान, राजा के अधिष्ठान को जहाँ पर राजा का निवास है वहाँ पर जाइए, इस प्रकार से बोलता है। ठीक है, गच्छतु यानी जाओ, तत्र कस्यापि वहाँ पर कोई भी, तत्र यानी वहाँ, कस्यापि यानी कोई भी, धनिनो यानी धनवान, राजा आमात्यादे यानी राजा और अमात्य, राजा और मंत्री, प्रमादिनः कनक सूत्रम उन प्रमादियों का कनक सूत्र, कनक सूत्र यानी सोने का सूत्र, हारम या फिर हार च गृहीत्वा लेकर ग्रहण करके तस्य कोटरे प्रक्षिप, उस कोटर में रख दो। ठीक है, वहाँ से हार ले आओ उन दोनों का, और उन दोनों उन उनमें से किसी का, यानी कि राजा या फिर मंत्रियों में से किसी का, और वो हार ला के सांप के कोटर पर रख दो, फिर देखो क्या होता है, है ना। तो आगे लिखा है कि ततश्च, क्या लिखा है कि ये सब काम कर लो आप। वो उसने बोला कि कनक सूत्रम हारम च गृहीत्वा तस्य कोटरे प्रक्षिप, प्रक्षिप यानी फेंक दो वहाँ पर। और येन सर्पस तद ग्रहणेन बध्यते, येन यानी उसके द्वारा सर्पस तद ग्रहणेन सांप को, सांप को ग्रहणेन बध्यते यानी सांप को मारना ही उनको पड़ेगा। क्या लिखा है, अत तत्क्षणात्, इस प्रकार उसी क्षण काका काकी कौआ और कौई च तदा करण्य आत्मये क्षयोत्पतितौ ततश्च काकी किंचित सरः प्राप्य यावत् अपश्यत् तावत् तन्मध्ये कस्यचित् राज्ञा अन्तःपुरं जलासन्नं न्यस्तकनकसूत्रं मुक्ताहारं वस्त्राभरणं जलक्रीडाम् अकरोत्। ये लिखा है, इसका पूरा अर्थ बता देता हूँ कि कौवा और कौवी गए और वहाँ उन्होंने सरोवर के पास जाकर देखा कि जो राजा था वो अंतःपुर में जलासन्न यानी अपने अंतःपुर में वहाँ पर जलाशय में जो राजा का महल है उसके अधिष्ठान में वहाँ पर जल सरोवर में कपड़ों को त्याग कर अपने वस्त्रों और आभूषणों को उतार कर जल में क्रीड़ा कर रहा था, पानी में जो है आनंद ले रहा था, आनंदमग्न था सरोवर के अंदर तालाब में। तो उसके कनक यानी सोने के आभूषण उतरे हुए थे और वस्त्र उतरे हुए थे। तो क्या होता है, अथ सा वायसी, जो कौवी होती है वो क्या करती है, कनक सूत्रम एकम आदाय, कनक यानी सोने का, सूत्रम यानी सूत्रहार, सूत्रम एकम, एकम यानी एक, आदाय लेकर, तो उनमें से एक सोने का हार लेकर स्वग्रहाभिमुखम अपने मुंह में दबाकर प्रतस्थे वहां से चली जाती है। ततश्च कंचुकिनो, तो क्या होता है, कंचुकी जो होते हैं, जो राजा के सेवक होते हैं और रक्षकाश्य और रक्षक जो होते हैं, तम नियमान, उसको लाने के लिए, नियमान यानी लाने के लिए, उपलक्ष्य ग्रहीत, ग्रहीत लगुडा, अपने अपनी लकड़ियों को, अपने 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 बांसों को, लगुडा यानी बांसों को, बड़े बड़े डंडों को, सत्वरम अनुययु लेकर सत्वर तेजी से, सत्वरम यानी तेजी से, अनुययु उसका अनुगमन करते हैं। वायसी अपि कौवी भी, अपि यानी भी, तत् यानी वह, कनक सूत्रम यानी सोने का हार, प्रक्षिप्य यानी फेंक कर, सुदूरम अवस्थिता दूर स्थित हो जाती है, यानी जो वहाँ पर फेंक देती है वो सांप के कोटर पर, और जो है बहुत दूर स्थित हो जाती है। अब वो देखती है तमाशा क्या होता है। अथ यावत राजपुरुषा तम वृक्षम आरुह्य तत् कोटरम अवलोकिता, जब राज जब राजा के पुरुष, राजा के लोग, अथ यावत जब तक राजा के लोग उस पेड़ के पास आते हैं, वृक्षम आरुह्य तत् कोटरम अवलोकिता और कोटर में देखते हैं, तावत ते कृष्ण सर्पा प्रसारित भोगा तिष्ठतितम अपश्यन, और वहाँ पर कृष्ण सर्प यानी काले सांप को फन फैलाए हुए देखते हैं। तथा ते लगुड़ प्रहारेण, तो उनके पास कोई और चारा नहीं होता, कोई और उपाय नहीं होता। तथा यानी तब, ते यानी वे, लगुड़ प्रहारेण यानी अपने डंडों के द्वारा, बांसों के द्वारा, तम हत्वा उसको मारकर, किसको, सांप को मारकर, क्योंकि फन फैलाए जो सांप है वो बैठा रहता है, उसको नहीं मारते तो हार नहीं मिल पाता राजा का, तो उसको मारना पड़ता है, मार देते हैं। तम हत्वा कनक सूत्रम आदाय, और सोने का हार लेकर, कनक सूत्रम आदाय लेकर, यथाभिलषितम अपने अभिलषित अपने इच्छित स्थानम स्थान को, जगह को, और गताहा चले जाते हैं। वायस दंपति यानी कौआ और कौई, अपि तथा भी वहाँ परम सुखेन बहुत सुख के साथ प्रतिवसति स्म रहने लगते हैं। ठीक है, सत्यम उक्तम इदम, सत्य ही कहा गया है, सत्यम यानी सत्यम, उक्तम यानी कहा, इदम यानी यह, यह सत्य ही कहा है। उपायेन जयो यादृश यादृश रिपोस्तादृश न हेति भी उपायज्ञोल्पकायोपि न शूरः परिभूयते। इसका अर्थ है कि उपायेन जयो यानी उपाय के द्वारा जय यानी जीत, यादृश जैसी जैसी जीत उपाय के द्वारा मिलती है, रिपोस्तादृश न हेति भी उस प्रकार रिपु को तादृश उस प्रकार शस्त्रों के द्वारा नहीं मारा जा सकता, हथियार के द्वारा मारना कठिन है। कौआ और कौई क्या करते, कैसे जीत पाते, तो दिमाग से ही तो वो जीते, है ना, उपाय के द्वारा ही तो जीते, वो क्या लड़ पाते उससे, जीत पाते, नहीं जीत पाते। उपायज्ञोल्पकायो कायोपि यानी उपाय जानने वाला, उपायज्ञ, ज्ञ यानी जानने वाला, तो इसमें मिल गया उपायज्ञ, उपाय जानने वाला। अल्पकायोपि, अल्पकाय यानी लघु शरीर का, अल्प यानी छोटा, काया यानी शरीर, अपि यानी भी, छोटे शरीर का होने पर भी ना शूर परिभूयते, कभी भी ना यानी नहीं, शूर यानी शूरवीर से परिभूयते पराजित होता है। यदि उपाय जानने वाला छोटे शरीर वाला भी है, छोटा भी है, तब भी वो बड़े बलवान व्यक्ति से भी, शूरवीर से भी पराजित नहीं होता, परिभूयते यानी पराजित होता है। इसका पूरा अर्थ देखें तो उपायेन जयो यादृश, उपाय के द्वारा जैसी जीत मिलती है, रिपोस्तादृश न हेति भी उसे वैसी जीत रिपु को, दुश्मन को शस्त्रों शस्त्रों के द्वारा मारने पर नहीं मिलती। उपायज्ञोल्पकायोपि, उपायज्ञ जो है उपाय को जानने वाला, यदि अल्पकाया का छोटे शरीर वाला भी है, न शूर परिभूयते, फिर भी वह शूरवीर के द्वारा पराजित नहीं होता। पूरा उपाय पूरा देखें तो उपायेन जयो यादृश रिपोस्तादृश न हेति भी उपायज्ञोल्पकायोपि न शूरः परिभूयते। यानी उपाय के द्वारा जैसी जीत मिलती है, शत्रु पर वैसी जीत हथियारों के द्वारा नहीं मिलती। उपाय को जानने वाला यदि छोटे शरीर का भी हो, यदि बलवान ना भी हो, तब भी वह शूरवीर से पराजित नहीं होता। इस प्रकार से आपका पाठ यहाँ पर संपूर्ण होता है। आगे आपके कठिन शब्दों के अर्थ हैं, वो आप पढ़ सकते हैं और उसके बाद इसका अभ्यास यानी एक्सरसाइज उसको भी आप कर सकते हैं, तो वो आपको मिल जाएगी। और तब तक आप इस वीडियो को देखिए, इस पाठ को समझिए, इस कहानी को समझिए और आने वाली वीडियोस को देखते रहिए। Thank you so much. नमस्कार।